Hello friends, welcome back to 30 days SpokenEnglish course. 30 days SpokenEnglish course के अंतर्गत आज हम आप सभी के लिए लेकर के आए हैं use of should and should have. चलिए समझते हैं शुड और शुड हैव का यूज़ कहाँ पर किया जाता है। सबसे पहले हम बात करते हैं यूज़ Of Should की। S use Of Should. Should का यूज़ किया जाता है किसी भी व्यक्ति की ड्यूटी को बताने के लिए। हिंदी अर्थ अगर हम बताएं तो इसका अर्थ होता है कि किसी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए। चाहिए के दो यूजेस होते हैं, एक तो कोई चीज़ चाहिए या कोई काम करना चाहिए। तो यहाँ पर जो हम शुड की बात कर रहे हैं, शुड का अर्थ होता है कोई काम करना चाहिए। जब हमें बताना हो कि किसी भी व्यक्ति को कोई कार्य करना चाहिए तो वहाँ पर हम किसका यूज़ करते हैं, शुड का यूज़ करते हैं। सामान्यतः शुड का यूज़ हम किसी भी व्यक्ति की ड्यूटी अथवा कर्तव्य को बताने के लिए क्यों यूज़ करते हैं। सजेशंस के लिए भी यूज़ किया जा सकता है, ड्यूटी बताने के लिए, सजेशंस बताने के लिए। इस तरीके से हम शुड का यूज़ कर सकते हैं। शुड में हम बताते हैं कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए। किसे क्या काम करना चाहिए, तो सामान्यतः हम मुझे करना चाहिए तो आई का यूज़ करेंगे, हमें के लिए वी का यूज़ करेंगे, आपको कोई काम करना चाहिए तो यू, उन्हें कोई काम करना चाहिए तो दे, उसे कोई काम करना चाहिए तो ही, उसे कोई काम करना चाहिए तो शी, इसे कोई काम करना चाहिए तो इट, और किसी का नाम लेकर के बोलना चाहे तो वह भी बोल सकते हैं। सभी के साथ हमें क्या यूज़ करना है, तो सभी के साथ हमें यूज़ करना है शुड। शुड का मतलब होता है करना चाहिए, और उसके बाद हम यूज़ करते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आप सभी जानते होंगे। जैसे मुझे कोई काम करना चाहिए, मुझे लिखना चाहिए तो आई शुड राइट, आपको लिखना चाहिए तो यू शुड राइट, हमें अंग्रेजी बोलना चाहिए तो वी शुड, बोलना के लिए होता है स्पीक, और क्या बोलना चाहिए तो speak English. Structure point of view से अगर हम बात करें तो स्ट्रक्चर इसका रहेगा subject, subject plus should plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए, हमें किसी भी व्यक्ति की ड्यूटी का बोध कराना हो, हमें किसी भी व्यक्ति के कर्तव्य का बोध कराना हो, तो उसके लिए हम किसका यूज़ करते हैं, शुड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। जैसे हमें अच्छी किताबें पढ़ना चाहिए, सेंटेंस हो सकता है हमें अच्छी किताबें पढ़ना चाहिए, तो होगा हमें के लिए होता है वी, फिर उसके बाद हमने बोला है कि शुड का यूज़ करना है, वर्ब इसमें हो सकती है रीड, और अच्छी किताबें को हम बोलते हैं गुड बुक्स, तो we should read good books, हमें अच्छी किताबें पढ़ना चाहिए। We should read motivational books, हमें अच्छी प्रेरणादायी किताबें पढ़ना चाहिए, इंस्पायरिंग बुक्स पढ़ना चाहिए। तो किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए तो उसे बताने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, शुड का यूज़ करते हैं। शुड में अलग-अलग हम प्रोनाउंस का यूज़ कर सकते हैं। जैसे मुझे करना चाहिए तो आई शुड, हमें करना चाहिए तो वी, आपको करना चाहिए तो यू, उन्हें करना चाहिए तो दे, उसे करना चाहिए तो ही। तो स्ट्रक्चर इसका हमने बोला है कि भैया हम सबसे पहले सब्जेक्ट लिखते हैं, फिर लिखते हैं हम शुड, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट का यूज़ करते हैं। किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए। अब किसी का नाम लिख सकते हैं, अलग-अलग प्रोफेशंस को लेकर के चर्चा कर सकते हैं, डिस्कशंस कर सकते हैं। जैसे कि हमने बोला कि शिक्षकों को ईमानदारी से पढ़ाना चाहिए या पढ़ाना चाहिए, तो teachers should teach honestly, teacher should teach honestly, teachers को ईमानदारी से पढ़ाना चाहिए। स्टूडेंट्स को पढ़ना चाहिए तो स्टूडेंट्स शुड स्टडी। डॉक्टर को इलाज करना चाहिए तो डॉक्टर शुड ट्रीट। तो इस तरीके से हम बात कर सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं, शुड का यूज़ करते हैं। फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे इसका नेगेटिव इंट्रोगेटिव भी बनता है। तो जब हम नेगेटिव की बात करते हैं कि कोई भी काम नहीं करना चाहिए तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं subject plus shouldn't plus verb का फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। किसी व्यक्ति को कोई काम नहीं करना चाहिए। कैसे नहीं करना चाहिए? भाई हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए तो वी शुडंट टेल लाई, उसे किसी को धोखा नहीं देना चाहिए, ही शुडंट डिसीव एनीबडी। आपको टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए तो you shouldn't waste your time. तो इस तरीके से हमें बोलना हो कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम नहीं करना चाहिए तो वहाँ पर हम शुड की जगह क्या लगा देते हैं, शुडंट का यूज़ करते हैं। जैसे कि हमें समय बर्बाद नहीं करना चाहिए तो क्या होगा, वी शुडंट वेस्ट हमारा समय तो आवर टाइम, तो वी हमें अपना समय खराब खराब नहीं करना चाहिए, बर्बाद नहीं करना चाहिए, तो we shouldn't waste our time. तो फ्रेंड्स इस तरीके से जब हमें कहना हो कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम नहीं करना चाहिए तो वहाँ पर हम किसका यूज़ करते हैं, शुडंट का यूज़ करते हैं। इसका इंटरोगेटिव भी बना सकते हैं जहाँ पर हम शुड को आगे यूज़ करते हैं, क्या पूछने के लिए, जानकारी लेने के लिए कि should plus subject plus verb का first form plus object question mark. क्या हमको कोई काम करना चाहिए, क्या आपको अंग्रेजी बोलना चाहिए, क्या आपको उसकी मदद करनी चाहिए, क्या हमें यह काम करना चाहिए। तो जो क्या वाले स्टेटमेंट्स हैं उनकी शुरुआत हम शुड से करते हैं और सेंटेंस में शुड का यूज़ स्टार्टिंग में करते हैं। जैसे हम कहते हैं कि क्या आपको, क्या आपको वहाँ जाना चाहिए, ऐसे पूछ रहे हैं हम, क्या आपको वहाँ जाना चाहिए। तो क्या आने के कारण जो हेल्पिंग वर्ब Should होती है उसको स्टार्टिंग में यूज़ करते हैं। तो Should आपको मतलब यू, जाना को मतलब गो, कहाँ पर, वहाँ पर, तो Should you go there, क्या आपको वहाँ पर जाना चाहिए। चूँकि क्वेश्चन पूछ रहे हैं इसलिए क्वेश्चन मार्क का यूज़ करेंगे। तो Should you go there, क्या आपको वहाँ जाना चाहिए। तो जब हमें बताना हो कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए तो Should का यूज़ करते हैं, नहीं करना चाहिए तो शुडंट का यूज़ करते हैं। In the same way interrogative की बात कर रहे हैं तो Should का यूज़ हम स्टार्टिंग में करते हैं। तो इस तरीके से हम सारे स्ट्रक्चर्स का पढ़ते हैं। डेफिनेशन अगर हम बात करें तो Should भी एक क्या है, मोडाल है, जिसका उपयोग होता है कि कोई, कोई किसी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए। अलग-अलग परिस्थितियों में यूज़ करते हैं। पहला तो ड्यूटी बताने के लिए कि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए, तो we should help others. Advice देने के लिए भी यूज़ किया जा सकता है कि आपको ये काम करना चाहिए, उसे अच्छे कपड़े पहनना चाहिए, तो he should wear good clothes. जैसे हम कुछ कॉमन सेंटेंसेस देख लेते हैं जो अभी हमने टॉपिक्स पढ़े उसको लेकर के। जैसे कि है पहला कि आपको मंदिर जाना चाहिए, तो आपको हम क्या बोलते हैं, यू, यू के साथ हम यूज़ करेंगे Should. कहाँ जाना चाहिए, मंदिर जाना चाहिए, तो वर्ब है गो, तो you should go to temple, आपको मंदिर जाना चाहिए, you should go to temple. ठीक है, इसी तरीके से तुम्हें वो भूल जाना चाहिए, तो you Should, भूलना को क्या बोलते हैं, फॉरगेट, वह तो दैट, तो you should forget, forget that, आपको भूल जाना चाहिए। तुम्हें खाना खाना चाहिए तो तुम्हें कोई बोलेंगे you Should, खाना खाना मतलब ईट फूड, तो you should eat food. उसे सावधानी बरतनी चाहिए तो ही शुड बी अलर्ट। हमें अधिक सतर्क रहना चाहिए, we should be more cautious. तो इस तरीके से किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखते हैं, Should लिखते हैं और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करते हैं। आगे और सेंटेंस है कि भाई हमें सुबह चाय पीना चाहिए तो वी शुड टेक टी, नहीं पीना चाहिए वैसे तो we shouldn't not, we shouldn't take tea. उसे घर नहीं जाना चाहिए, he shouldn't go to home. हमें रोज अखबार पढ़ना चाहिए, we should read newspaper daily. अ, उसे शराब नहीं पीना चाहिए, ही शुडंट टेक वाइन। हमें रोज स्कूल जाना चाहिए, we should go to school daily. तो क्या करना है कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए, जिस व्यक्ति को कोई काम करना चाहिए उसे हम स्टार्टिंग में लिखेंगे। आगे अगर हम बात करें तो Should have आता है फ्रेंड्स, ये Should have को पास्ट कहा जा सकता है। अभी अगर हम प्रेजेंट में डिस्कशन कर रहे हैं कि अभी आपको कोई काम करना चाहिए तो हम Should का यूज़ करेंगे, लेकिन हमें पछता रहे, रिमोर्स कर रहे, रिग्रेट कर रहे हैं कि हमें कोई काम कर लेना चाहिए था, हमें कोई काम कर लेना चाहिए था। तो जब हमें ऐसा कहना हो कि कोई काम कर लेना चाहिए था तो वहाँ पर हम यूज़ कर सकते हैं Should have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। ध्यान रखना है, अभी प्रेजेंट में करना चाहिए तो Should के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज़ करेंगे, लेकिन जब हमें बताना हो कि पास्ट में कोई काम कर लेना चाहिए था तो वहाँ पर हम Should have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। इसका अर्थ होता है कर लेना चाहिए था। जब हमें बताना हो कि किसी व्यक्ति को पास्ट में कोई काम करना चाहिए था या कर लेना चाहिए था, तो वहाँ पर हम Should have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज़ करते हैं। जैसे अभी टेंथ का एग्ज़ाम चल रहा था, मैं टेंथ क्लास में सपोज था, मेरी एग्ज़ाम्स हो गई है, मेरी मार्किंग कम हुई है, तो ऐसे स्थिति में अब मेरा रिजल्ट आने के बाद मैं बात कर रहा हूँ कि मुझे पढ़ाई कर लेना चाहिए था, तो वहाँ पर हम यूज़ करेंगे कि मुझे कर लेना चाहिए, तो I Should have, और हैव के साथ हमेशा ध्यान रखना, हैव के साथ हमेशा ध्यान रखना कि कभी भी वर्ब का थर्ड फॉर्म ही यूज़ किया जाता है। तो I Should have, uh, study का थर्ड फॉर्म यहाँ पर यूज़ करेंगे तो I Should have studied, मुझे पढ़ लेना चाहिए था। आपको मुझे बता देना चाहिए था तो you Should have, you Should have, बताना को टेल का थर्ड फॉर्म होता है टोल्ड, तो you Should have told me, आपको मुझे बता देना चाहिए था। उन्हें आ जाना चाहिए था, they Should have come. तो जब भी हमें बताना हो कि किसी व्यक्ति को कोई काम कर लेना चाहिए था तो वहाँ पर हम यूज़ करते हैं Should have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म। देखते हैं, जैसे पास्ट की एडवाइस की तुम्हें अंग्रेजी सीख लेनी चाहिए थी या सीखनी चाहिए थी, तो you Should have और थर्ड फॉर्म आया लर्नट, तो you Should have learned English, आपको अंग्रेजी सीख लेना चाहिए थी। अ, पास्ट का ड्यूटी भी बता सकते हैं, जैसे हमें समय पर काम करना चाहिए था तो we Should have और वर्क का थर्ड फॉर्म यूज़ किया गया वर्कड, तो we Should have worked on time, समय पर काम कर लेना चाहिए था। कुछ एग्जांपल्स दिए हैं कि हमें खाना खाना चाहिए था तो we Should have eaten food, हमें खाना खाना चाहिए था तो वी, और पास्ट की बात कर रहे हैं इसलिए हम लगाएँगे Should have और वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं तो ईट का थर्ड फॉर्म हो जाएगा ईटन, तो we Should have eaten food, हमें खाना खाना चाहिए था। उसे कार चलानी चाहिए थी तो he Should, he Should have, चलाना का ड्राइव का थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगा ड्राइवन, तो he Should have driven car, उसे कार चलानी चाहिए थी। आपको उससे मिलना चाहिए था तो you Should have, मिलना का थर्ड फॉर्म हो जाएगा met, you Should have met him या हर, उसे मिलना चाहिए था। मुझे कपड़े धोने चाहिए थे तो I Should have, अब हैव के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं तो वॉश का थर्ड फॉर्म हो जाएगा वॉश्ड क्लोथ्स, तो मुझे कपड़े धोने चाहिए थे। तो इस तरीके से जब भी हमें बताना हो कि किसी भी व्यक्ति को कोई काम कर लेना चाहिए था तो वहाँ पर हम Should have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म लगाते हैं। रानी को फूल नहीं तोड़ना चाहिए था तो Rani shouldn't have plucked the flowers. आपको वहाँ अंग्रेजी बोलनी चाहिए थी तो you Should have SpokenEnglish there. इस तरीके के जो सेंटेंसेस है आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और सेल्फ लेवल पर भी ट्रांसलेट करने की कोशिश करेंगे। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा परफेक्शन की तरफ बढ़ेंगे। दोनों स्ट्रक्चर्स के जितने भी सेंटेंसेस आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख दीजिएगा ताकि सारे लोग प्रैक्टिस कर पाए, वहाँ पर प्रैक्टिस हो सके।
अलग अलग हमारे प्लेटफॉर्म से जिनसे आप जुड़ सकते हैं, mass study, mass EnglishGrammar, Kamlesh sir official, mass online school, ये हमारे यूट्यूब पर अलग अलग प्लेटफॉर्म है, फेसबुक पर हमारे मास स्टडी के नाम से, इंस्टाग्राम पर भी हमारे मास स्टडी के चैनल्स बने हुए हैं, तो आप सभी जगह हमें फॉलो कर सकते हैं। और ठीक है, प्रीमियम SpokenEnglish कोर्स है, SpokenEnglish की कंप्लीट जहाँ पर प्रैक्टिस कराई जाती है, तो इस तरीके के सारे कोर्सेस है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और वहाँ के बाद उसके माध्यम से ज्वाइन कर सकते हैं। मास स्टडी ऐप डाउनलोड करके वहाँ से भी हमारे अलग अलग कोर्सेज परचेस कर सकते हैं, तो आप इसके लिए फ्री हैं। चलिए तो ठीक है, thank you friends, hope you enjoyed the session, ठीक ठाक लगा होगा। अगर ठीक ठाक लगा है तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you.